हेलो my dear friends, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अच्छी हूँ। तो यहाँ पे ना हम लोगों के यहाँ पे इलेक्शन हो रहे थे, लोकसभा का चुनाव था उस दिन, और हम लोग वोट डालने के लिए निकल गए थे घर से। तो अचानक मैंने बोला कि चलो चलते हैं, तो वोट तो डाल ही देते हैं, कुछ करें या ना करें। तो मैं शिम्मी से बात की और शिम्मी और खाला को ली और मैं चली गई। और बहुत तेज़ वाली धूप थी, दोपहर का समथिंग साढ़े तीन चार का टाइम रहा होगा, और हम लोग पहुंच चुके हैं इसी जगह पे वोटिंग थी। तो ये एक स्कूल है, हमारे मोहल्ले में ही होती है। तो ज़्यादा भीड़ भी नहीं थी उस टाइम पे क्योंकि दोपहर का टाइम था। फिर खाला का नंबर सबसे पहले लगा, तो मैं सोची यहाँ पे छोटी सी एक क्लिप ले लेती हूँ। तो इस तरीके से वोटिंग हो रही थी, एक एक से नंबर लग रहा था। और जब मेरा नंबर लगा तो मैंने थोड़ा सा यहाँ की भी क्लिप ले ली और आप लोगों को दिखा दी हूँ। तो इसी तरीके से हमने वोट डाला और वोट का फ़र्ज़ अदा हुआ, उसके बाद निकल गए। तो यहाँ पे एक आम का पेड़ दिखा और उसमें छोटी छोटी सी ना अमियाँ लगी हुई थी, तो मैं खड़े होके देख रही थी उसको, और सब कुछ याद आ जाता है कि पहले कितना कुछ होता था। फिर उसके बाद हम लोग निकल गए और आप देख सकते हैं कितनी तेज़ वाली धूप है और फ्रंट में बिल्कुल फेस में पड़ रही थी क्योंकि यहाँ पे कहीं पे भी कोई छाँव नहीं था रोड में। फिर खाला मेरी पीछे पीछे आ रही थी और मैं और आयशा आगे आगे चल रहे थे और मैं दिखा रही थी कि हमारी वोटिंग हो गई है। तो मैं खाला को बुला रही थी और मेरी बड़ी खाला प्यार से आके देख रही थी और धूप में खड़े थे। तो मैंने बोला खाला धूप में मत खड़े हो, छाँव में आ जाओ। और सच में मैं अपनी खाला को जो बोल देती हूँ ना, मेरी खाला तुरंत वही करने लगती है। मुझे ये चीज़ सबसे अच्छी लगती है। तो हम तीनों की वोटिंग हो चुकी थी और हम पहुँच चुके हैं खाला के घर के पास। फिर हम लोग गेट खुलवाए और खाला बोली कि कुछ देर अभी यहाँ पे रुको मेरे घर में, उसके बाद तुम जाना। तो हम यहाँ पे रुक गए और उस दिन कुछ ना मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। फिर उसके बाद ये सेकेंड डे का है, क्योंकि उसी दिन नाइट में हम चले गए थे अपने सिस्टर के बेटे के बर्थडे में, तो वो वहीं का मैंने पूरा ब्लॉग शेयर कर दिया था आप लोग के साथ। और ये नेक्स्ट डे का था, तो नेक्स्ट डे सुबह ये मॉर्निंग में सारा घर क्लीन हो चुका था। आप देख सकते हैं सारे घर की धुलाई हुई है, बाहर का है ये पोर्च एरिया। और धुलाई होने के बाद अच्छी तरीके से इसको क्लीन किया गया, लेकिन हमको नहीं पता था कि यहाँ पे हर काम को हमको दोबारा करना पड़ेगा। तो इलेक्ट्रिशियन वाले भैया को हमने बुलाया था, वो भैया आए तो हमारा यहाँ पे ना, तो फ्रेंड्स हम लोगों के ना फ़ैन बहुत स्लो चल रहे थे, तो हम लोगों ने सोचा कंडेंसर लगवा लेते हैं। तो भैया को बुलाए थे और काम और भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा घर में है, आप अभी ब्लॉग में बने रहिएगा और देखिएगा। तो यहाँ का तो ये हमारे रूम का चेंज हो गया। फिर अम्मी के बेडरूम का भी लगवाया, जब तक मैंने सोचा कि यहाँ सारी चीज़ें बिखर गई थी क्योंकि सीढ़ी लगाना पड़ा था। फिर यहाँ मैंने बेडशीट वगैरह अच्छे से मतलब सेट की। उसके बाद यहाँ बहुत ज़्यादा डस्ट हुई थी क्योंकि फ़ैन भी इसी टाइम हम लोगों ने क्लीन कर लिया था। तो यहाँ का तो रूम क्लीन हो गया है और यहाँ पे झाड़ू वगैरह हो गई थी, पोछा बाकी था। फिर मैंने यहाँ पे झाड़ू कर दी अच्छी तरीके से, इसमें ये रूम साफ़ हो जाए, सिर्फ पोछा बचेगा। और यहाँ पे एक भैया थे, तो वो भैया यहाँ पे ना कूलर को खोलने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन ऐसा नट इसका मतलब जाम हो गया था, फंसा हुआ था कि वो ना खुल ही नहीं रहा था और भैया बहुत परेशान हो रहे थे इस चीज़ में और मुझसे बोल रहे थे कि एक मिनट का काम है लेकिन ये काम नहीं हो पा रहा है। तो वो बहुत कोशिश कर रहे थे, फिर हो गया, बोलते हैं ना कि किसी काम में देर होती है तो होती ही जाती है। तो भैया पूरी मशक्क़त कर रहे थे, आप देख सकते हैं आरी होती है ना वो भी चला रहे थे कि शायद वो कट जाए नट जो था अंदर का, लेकिन वो कटने का नाम नहीं ले रहा था। फिर मैं आ गई अंदर और मैंने सोचा कि अब जब पूरे घर में फ़ैन का काम हो रहा, कूलर का काम हो रहा, तो क्यों ना मैं यहाँ पे सारी क्लीनिंग कर लेती हूँ। तो मैंने सारे फ़ैन की ना deep cleaning की अच्छी तरीके से और आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा डस्ट थी और ये ना सीलिंग पे भी बहुत ज़्यादा डस्ट हो गई थी। तो हमें लाइट इतनी ज़्यादा होती है कि डस्टिंग इतनी समझ नहीं आती है, लेकिन मैंने सोचा जब मैंने उसे क्लीन करने की कोशिश की तो आप देख सकते हैं कैमरे में भी दिख रही है बहुत डस्ट हो रही थी। तो सारा कुछ मैंने यहाँ क्लीन किया अच्छी तरीके से और इस सीढ़ी पे ना बहुत डर लगती है, लेकिन ये था कि उन भैया लोगों को देख के ना मुझे हिम्मत आ गई थी कि नहीं, डरने की बात नहीं है, वो लोग कितने ईज़िली चढ़ जाते हैं, किसी से नहीं सपोर्ट लेते कि कोई पकड़े खड़ा रहे, तो मुझे क्यों डरना। लेकिन थोड़ा टाइल्स वगैरह में ना डर लगती थी, लेकिन उस दिन मैंने नहीं डरा क्योंकि मुझे लग गया था कि नहीं वो नहीं डरते तो मुझे भी नहीं डरना है। फिर मैं दूसरे पार्ट का भी अच्छी तरीके से फ़ैन क्लीन की और चारों तरफ डस्टिंग की, तो वो सारी चीज़ें अच्छी तरीके से क्लीन हो गई थी। और जब फ़ैन की एक क्वालिटी होती है, अगर उसे आप अच्छी तरीके से कपड़े से क्लीन कर देंगे, डस्ट निकल जाएगी, तो वो ऑटोमेटिक बहुत तेज़ चलने लगता है। फिर यहाँ मैं ना लास्ट में बाहर वाले रूम में आ गई थी, तो इसकी मैंने क्लीनिंग की, इस रूम के भी फ़ैन की, और इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट थी क्योंकि ये बाहर से ना बहुत जल्दी से डस्ट अंदर आती है, आपको पता है। और यहाँ पे मैं ना थोड़ा फेस कवर कर ली थी क्योंकि मुझे एलर्जी बहुत ज़्यादा होती है और उसके एक दिन पहले ही बहुत एलर्जी हो गई थी मुझे, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे ना थोड़ा अंधेरा अंधेरा सा लग रहा था क्योंकि मोबाइल जहाँ पे रखा हुआ था वहाँ पे अंधेरा था। तो मेरी ना सिस्टर आने वाली है और ऐसा है कि ब्लॉग मेरे लेट आते रहते हैं क्योंकि मैं डेली अपलोड नहीं करती हूँ। तो ये भी था कि हम लोग ना जब वो आ जाती है तो इसी रूम में सोते हैं और इस रूम की क्लीनिंग बहुत ज़रूरी थी और इस रूम का फ़ैन, कूलर सब हमें यहीं पे करना होता है। और जब बहनें घर आती हैं ना, बेटियां घर आती हैं, तो माँ को सबसे ज़्यादा चिंता होती है कि घर में हर एक चीज़ सेटिंग हो जाए अच्छे से, क्योंकि लड़कियों को आने के बाद कोई दिक्कत ना हो। कोई ये ना एक माँ की बात नहीं बोल रही हूँ, ये सारे घर की बात होती है, सब माँ की यही चिंता होती है। तो मैंने तो जितना मेरे से हुआ मैंने अच्छे तरीके से इसको क्लीन कर लिया। और क्लीन करने के बाद और भी जहाँ डस्ट मुझे दिख रही थी मैंने वहाँ से भी सफाई कर दी थी। और उसके बाद फिर भैया को बोली तो भैया यहाँ का कंडेंसर चेंज किए। और इसी तरीके से ना कम से कम तीन से चार फ़ैन का चेंज हम लोगों ने करवाया। और अब इतने अच्छे से माशाल्लाह से इतने अच्छे से फ़ैन चलते हैं कि किसी और चीज़ की ज़रूरत ही नहीं होती।
और यहाँ पे भैया ना खस पूरी तरीके से एक कूलर की यहाँ पे ख़राब हो गई थी, तो भैया फिर लेके आए थे मार्केट से। और ये वाले भैया दोनों होते हैं कि हमारे घर में बहुत अच्छे से वर्क करते हैं, हम इनको एक कॉल करते हैं वो तुरंत हाजिर होते हैं। और हम पहले बता देते हैं भैया ऐसी ऐसी प्रॉब्लम है, तो भैया सारी मतलब ना पूरा प्लान करके आते हैं कि क्या लगाना है कैसे लगाना है। और यहाँ पे मैंने टाइम इसलिए दिया था, भैया ने मुझसे बोला कि कैंची दे दो, तो मैंने बोला भैया आप कुछ तार वगैरह मत काटना, अगर तार काटेंगे तो कैंची मैं नहीं दूंगी, क्योंकि ये मेरे ना कपड़ा कटिंग करने वाली कैंची है और इसकी धार भी मैंने अभी लगवाई है। तो बोले नहीं मैं ये सिर्फ खस वगैरह जो है ना इसकी नेट वगैरह कटिंग करूँगा, इसके अलावा कुछ नहीं काटूँगा। तो मैंने बोला ठीक है। फिर यहाँ पे मैं खड़े होकर देख रही थी कि कितने अच्छे से मैनेज कर रहे हैं भैया। और मेहनत भी बहुत ज़्यादा होती है, हमें कुछ चीज़ें देख के लगता है कि नहीं बहुत इजी है बहुत इजी है, लेकिन कुछ इजी नहीं होता। लगेगा ना कि जब कोई काम करता है अरे ये तो ऐसे करके निकल गए, नहीं, हमें हमेशा सोचना चाहिए कि जो इंसान काम करता है उसको बहुत मेहनत लगती है, हर एक काम में मेहनत होती है और सबके बारे में सोचना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा वाली गंदगी हो गई है और सारा घर क्लीन हो चुका था, झाड़ू तो लग गई थी, बाहर पे आपने देखा था कि धुलाई भी हो गई थी और अंदर पे ना पोछा भी शुरू हो गया था। लेकिन हर कामों को हमको दोबारा करना पड़ा, जैसे कि अभी आप फिर देख रहे हैं। और बहुत लेट हो गया था उस दिन काम करते करते। तो मैंने तो मतलब जितना था मैं नहाने के पहले सब कर ली थी, लेकिन अम्मी सबसे ज़्यादा लेट हो गई थी उस दिन, अम्मी को बहुत काम पड़ गया था। तो मैं सोच रही थी कि खाला को और अम्मी को अभी दोबारा से फिर सब कुछ करना पड़ेगा, तो थोड़ा बहुत मैं हेल्प यहाँ पे अच्छी तरीके से कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ तक वीडियो में आ ही गए हैं तो चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा। और यहाँ आज पूरे घर में डस्ट दिख रही है आपको, कितने बड़े बड़े से दिख रहे हैं ना, ब्लैक ब्लैक से जाले टाइप निकलते हैं, तो वही सब चीज़ें हो रही थी घर में। और ऐसे में ना डस्ट भी बहुत लगती है नोज़ में, और आपको तो पता है कि इसके पहले मैं मुझे ना बहुत एलर्जी होती है, तो हो गया क्या करें, लेकिन काम तो करना पड़ेगा और थोड़ा बहुत कर दो तो ये हो जाता है, हल्का हो जाता है। तो खाला बाहर के काम देख रही थी इस वक्त, इसीलिए मैंने सोचा थोड़ा मैं ऊपर से अच्छे से साइड से जहाँ जहाँ से मुझे लग रहा था मैं डस्ट निकाल रही थी, क्योंकि जब ऊपर से डस्ट गिरती है ना तो वो चारों तरफ हो जाती है और ऐसा होता है कि अगर हम उसको नहीं देखेंगे तो फिर वहाँ पे जम जाती है, इकट्ठी हो जाती है। तो किसी तरीके से तो ये सारे काम हो जाएंगे तो हमारे घर के बहुत बड़े काम हो गए हैं, क्योंकि कूलर पंखे की ही ज़रूरत है हमें इस टाइम पे। और एक ही दिन में सारे काम हो गए, ये बेस्ट था सबसे ज़्यादा। भैया लोग के पास ना बिल्कुल भी टाइम नहीं था, बोल रहे थे कि दीदी आज मत कराओ बाद में कराना, लेकिन मैं और अम्मी ने ठान ली थी कि ये आने वाले नहीं है, इस टाइम बहुत काम होता है।
और यहाँ पे ना नाजिया को उसी दिन नहलाना था, तो यहाँ पे भी मुझे देखना था क्योंकि नाजिया को पकड़ना पड़ता है नहलाने में, पूरी हेल्प करनी पड़ती है चाची के साथ। मेरी बहन ना थोड़ा डरती रहती है। तो फिर मैं नाजिया के पास आ गई थी यहाँ पे, और नाजिया बहुत ज़्यादा रो रही थी उस दिन, बहुत परेशान कर रही थी, आप देख सकते हैं। तो मेरी सिस्टर नहाने की तैयारी कर रही थी, नहलाने की, और फिर पानी वगैरह चेक कर रहे थे कि किस तरीके से ज़्यादा गर्म तो नहीं है, क्योंकि बच्चे को नहलाना था और पानी गर्म था। मैंने बोला इतने गर्म पानी से नहीं नहलाना है, तो फिर मैं उसको थोड़ा ठंडा पानी की और नॉर्मल पानी से फिर हम उसे नहला दिए थे। तो वो सब चीज़ें तो मैंने शूट नहीं की। फिर उसके बाद मुझे लगा कि खाला करेंगी पोछा, और इतना गंदा वाला कुछ ना निकल रहा था, गंदगी इतनी पूरी ब्लैक ब्लैक निकल रही थी। तो मैंने सोचा एक बार कर लेती हूँ, वो मैं तो कैमरे में नहीं दिखाई हूँ, लेकिन मुझे पोछा करने में पता चला है कि घर कितना ज़्यादा गंदा हुआ है। और आप लोग समझ सकते हैं जिसके घर में ऊपर से क्लीनिंग होगी, पूरी डस्टिंग निकलेगी, तो आपको पता होगा कि कितना पानी गंदा होता है। और मैं बार बार ना पानी चेंज कर रही थी, क्योंकि पानी बार बार चेंज करने से ना एक बेनिफिट होता है कि ना हम पोछा बहुत क्लीन तरीके से लगा लेते हैं। और पानी जब गंदा रहता है ना तो वही पानी चारों तरफ फिरता है, तो फिर वो उतना ही गंदा होता है, पोछा करने का कोई मतलब नहीं होता। तो पोछे की ना सबसे बड़ी टिप होती है कि पानी को बार बार चेंज करना। और फिर यहाँ पे मेरा पोछा भी किसी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। और ये मेरा कोई अभी लास्ट पोछा नहीं है, मेरे पोछा करने के बाद यहाँ पे अम्मी ने भी क्लीनिंग की है, खाला ने भी की है, तब जाके घर ना सही तरीके से क्लीन हुआ था, नहीं तो सच में अच्छा नहीं लग रहा था कुछ भी। और अभी देख सकते हैं अभी तक कुछ ना काम यहाँ नहीं हुआ है। फिर भैया टंकी लेके आए हैं, क्योंकि कूलर की टंकी पूरी तरीके से ख़राब हो चुकी थी, और यहाँ पे माप जोख कर रहे थे कि कितना क्या कैसे लगना है। तो ये दोनों ही भैया आते हैं हमारे यहाँ पे, आपने पहले भी ब्लॉग में देखा होगा इनको, तो मैं दिखा रही हूँ अपनी तरीके से वो जितना कुछ हुआ है सारा कुछ कर रहे थे। कूलर बिल्कुल फ्रेश था, लेकिन उसकी टंकी सही नहीं थी। आप देख सकते हैं टंकी कितनी ज़्यादा डैमेज हो गई है, क्योंकि ना हम लोगों ने बाद में ना इसका पानी नहीं हटाया था, पानी रखा रह गया था इसमें भरा, इसीलिए ये पूरी तरीके से छेद हो गया और जंग लग गई थी। फिर टंकी किनारे की ये न्यू टंकी आई और किसी तरीके से सब कुछ सेट हो गया था अच्छी तरीके से, और अब सब कुछ ठीक हो गया है घर में। और अब बहुत सुकून भी लगता है, क्योंकि जितना कचरा था, जितना कुछ था, सारा कुछ एक ही दिन में निकल गया। मेहनत लगी उस दिन, बहुत ज़्यादा टाइम हो गया था, तीन बज गए थे अम्मी को नहाने में। अम्मी सबसे लेट उस दिन नहाई थी और मुझे भी लेट हो गया था, लेकिन ये हुआ कि सब कुछ हो गया था। और फिर भैया लोग ईद के बाद आए थे, तो मैंने उन लोगों को सिवई खिलाई, चाय बना के दी, तो वो लोग चाय पिए, क्योंकि वो बताए कि सुबह से वो लोग कुछ भी नहीं खाए थे और सीधे घर से निकल गए थे। तो मैं और भी पूछ रही थी भैया से कि और कुछ भी खा लो, तो बोले नहीं दीदी अब हमको यहाँ से सीधे घर जाना है और घर जाके हम खाना खाएंगे सीधे, तो अब हम कुछ भी नहीं लेंगे। फिर यहाँ पे सारा कुछ देखिए, सब कुछ फिर से क्लीन हुआ और ये मैं बाद में आपको दिखा रही हूँ।
तो फ्रेंड्स अब मिलूँगी आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।